हम बात करेंगे गेहूँ की खेती के बारे में। किसान भाइयों, कई बार ऐसा होता है कि जो गेहूँ की फसल है वो पीली पड़ना शुरू हो जाती है। ऊपर से पत्तियाँ पीली पड़कर पूरे खेत में ये रोग तेज़ी से फैल जाता है और इसके कारण जो गेहूँ की ग्रोथ है वो एकदम रुक जाती है। किसान भाइयों, गेहूँ की फसल से पीलापन को समय से कंट्रोल करना होता है। अगर समय से कंट्रोल आप कर लेंगे तो फिर से फसल रिकवर हो जाती है और पौधा बढ़वार करने लगता है। किसान भाइयों, गेहूँ की फसल से पीलापन को कैसे दूर किया जा सकता है, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को अधिक से अधिक किसान भाइयों तक शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, गेहूं की फसल से पीलापन को दूर करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि गेहूं में पीलापन आने के कारणों को जान ले। गेहूं में पीलापन कई कारणों से आता है। मौसमी बदलाव या बारिश या बादल छाए रहना, इससे भी गेहूं में पीलापन आ सकता है। खेत में लगातार नमी बने रहना या पानी का भराव, इस कारण से भी पीलापन आ जाता है। पोषक तत्वों की कमी के कारण भी पीलापन आता है। जिंक तत्व की कमी से भी गेहूं पीला हो जाता है। खरपतवार नाशक का स्प्रे करते समय पानी की मात्रा कम लेना या दवाई का डोज ज़्यादा रखना, खेत में नमी ना होना या दोबारा स्प्रे करना, इस कारण से भी गेहूं में पीलापन आता है। और सबसे मुख्य कारण जो इस साल देखा जा रहा है, गेहूं की फसल में कीट एवं इल्लियों का अटैक। जैसा कि पत्तों पर छोटे छोटे रस चूसक कीट लग जाते हैं या पत्तों पर फंगस का अटैक हो जाने से भी धब्बे बन जाते हैं या पत्तियां सिकुड़ जाती है, पीली पड़ना शुरू हो जाती है, उससे भी गेहूं में पीलापन आना शुरू हो जाता है। अब बात करें कि किसान भाई गेहूं के खेत से पीलापन को कैसे दूर कर सकते हैं, किस प्रकार से पौधे की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं। किसान भाइयों, खरपतवार नाशक का स्प्रे करते समय संतुलित पानी की मात्रा रखें, साथ ही डोज ज़्यादा या दोबारा स्प्रे ना करें। खेत में अच्छी नमी होना चाहिए। समय समय पर गेहूं में यूरिया का प्रयोग करें और आवश्यकता अनुसार ही सिंचाई करें, जिससे गेहूं पीला नहीं पड़ेगा, काफ़ी अच्छी ग्रोथ होगी। इसके अलावा गेहूं की फसल की देखरेख जरूर करें। अगर पत्तियों पर छोटे छोटे कीट लग रहे हैं या अचानक से गेहूं की ग्रोथ रुक चुकी है या पौधे की पत्तियां पीली पड़ना शुरू हो चुकी है, तो उस कंडीशन में आप छोटे छोटे रस चूसक कीटों को कंट्रोल करने के लिए जो कीटनाशक आता है उसका प्रयोग आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, छोटे छोटे रस चूसक कीट आसानी से नज़र नहीं आते हैं, लेकिन गेहूं की पत्तियों पर कई प्रकार के कीटों का अटैक हो जाता है और ये कीट पौधे की पत्तियों का रस चूसने लगते हैं, जिससे पत्तियां एकदम सिकुड़ने लगती है। हम देखते हैं कि किसी अन्य कारण से ये बीमारी आ रही है, लेकिन धीरे धीरे पूरे खेत में ये बीमारी फैल जाती है। अगर आपकी फसल में भी छोटे छोटे कीटों का अटैक होता है तो आप हल्के टेक्निकल वाले कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि गेहूँ एक खाद्यान्न फसल है, इसलिए इसमें ज़्यादा हैवी दवाओं का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। अगर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कीट है तो ही आप कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे गेहूं की फसल पीली भी नहीं पड़ती है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ करती है। किसान भाइयों, आप एन पी के उन्नीस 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 का स्प्रे भी आप गेहूं की फसल में कर सकते हैं, जिससे भी गेहूं को हरा भरा बनाने में फ़ायदा मिलता है, पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान भाइयों तक शेयर कीजिए। मिलता है नए वीडियो में। जय जवान जय किसान।